जय हिंद दोस्तों, आज ये हमारा prachin bharat ka itihas का नौवां लेक्चर है और आज हम पढ़ेंगे चोलकालीन प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में। कल हमने चोल साम्राज्य के बारे में पढ़ा था, तो कल का एक बार रिवीजन कर लेते हैं कि चोल वंश का संस्थापक कौन था। दोस्तों, चोल वंश का जो संस्थापक था वो था विजयालय। और चोल वंश की जो राजधानी थी वो कौन सी थी? तो वो थी दोस्तों तंजोर, तंजोर या तंजावुर। अच्छा, चोलों का जो स्वतंत्र राज्य है वो आदित्य प्रथम ने स्थापित किया था और उसने कोदंडराम की उपाधि धारण की थी। किसकी उपाधि? कोदंडराम। कोदंडराम की उपाधि किसके द्वारा धारण की गई? आदित्य प्रथम के द्वारा। और एक चीज यहाँ पे याद रखिएगा, तक्कोलम का युद्ध, चोलकालीन जो चोल काल में जो है तक्कोलम का युद्ध हुआ था, उसमें जो है राष्ट्रकूट, राष्ट्रकूट नरेश कौन थे? कृष्ण तृतीय। उसने चोल शासक परांतक प्रथम, यानी तक्कोलम, तक्कोलम का जो युद्ध था उसमें चोल शासक जो परांतक प्रथम था उसको किसने हराया था? राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण तृतीय ने। राष्ट्रकूट, राष्ट्रकूट जो नरेश कृष्ण तृतीय था उसने चोल नरेश परांतक प्रथम को हराया था। किस युद्ध में? तक्कोलम के युद्ध में। अच्छा, एक राजराज प्रथम था, उसने जो है श्रीलंका पे आक्रमण किया था, ठीक है, और उसने श्रीलंका पे आक्रमण करके वहाँ के राजा महिम को भगा दिया था। और राजराज प्रथम ने जो है मुम्मडी चोल मंडलम करके श्रीलंका के जो विजित प्रदेश थे ना उनको मिला के एक मुम्मडी चोल मंडलम, मुम्मडी चोल मंडलम यानी कि मुम्मडी चोल मंडलम नामक जो है प्रांत बनाया था और उसकी राजधानी उसने पोलनरुआ बनाई थी। और राजराज प्रथम के द्वारा जो है तंजोर का राजराजेश्वर मंदिर, तंजोर का राजराजेश्वर मंदिर जिसे वृद्धीश्वर मंदिर भी कहा जाता है, इसका निर्माण कराया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि तंजोर का राजराजेश्वर मंदिर या वृद्धीश्वर मंदिर का निर्माण किस शासक के द्वारा क्या कराया गया? चोल शासक के द्वारा। तो आपका आंसर होगा राजराज प्रथम के द्वारा। और यहाँ से एक महत्वपूर्ण प्रश्न ये बनता है चोल काल से कि गंगे कौन चोल की उपाधि किस चोल शासक के द्वारा धारण की गई? तो गंगे कौंड चोल की उपाधि जो है वो राजराज प्रथम, राजराज प्रथम, सॉरी राजेंद्र प्रथम, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे राजेंद्र प्रथम, यानी गंगे कौन चोल की उपाधि किस चोल शासक के द्वारा धारण की गई? तो उसका आंसर होगा राजेंद्र प्रथम के द्वारा। ये प्रश्न जो है बहुत बार पूछा जा चुका है। और चोल काल में जो है नटराज की प्रतिमा मिली थी, उसे चोल कला का सांस्कृतिक सार या निचोड़ कहा गया है। यानी नटराज की प्रतिमा के बारे में अगर कहीं भी पूछा जाए कौन से काल से संबंधित है, तो आपका आंसर होगा चोल काल से संबंधित है।
तो आज हम आगे चलते हैं, चोलकालीन प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में पढ़ते हैं। अच्छा, चोल काल में जो भूमि थी उसके कितने प्रकार थे? चोल काल में जो है भूमि को निम्न नामों से जाना जाता था, वेल्लनगई, ब्रह्मदे, शालाभोग, देवदान या तिरुमडकनी और पल्ली चंदम। अच्छा, जो वेलन गई थी वो जो गैर ब्राह्मण किसान होते थे, यानी कि जो किसान ब्राह्मण नहीं होते थे उनकी भूमि को जो है वेल्लन गाई बोलते थे। और ब्रह्मदेय, ब्राह्मणों को जो उपहार में भूमि दी जाती थी उसको ब्रह्मदेय बोलते थे। और शालाभोग यानी कोई भी विद्यालय के लिए दान में दी गई भूमि या जो भी विद्यालय के रख रखाव के लिए जो भूमि दी जाती थी उसे शाला भोग, नाम से पता चल रहा है शाला भोग, शाला मतलब स्कूल। देवदान या तिरुन मटकनी, ये मंदिर को देवदान यानी कि मंदिर को उपहार में दी गई भूमि। यहाँ इसे देवदान से पता चल रहा है कि देवताओं को दान में देना, यानी कि मंदिर को दान में दी गई भूमि को जो है देवदान भूमि कहा गया है। उसके बाद में है पल्ली चंदम, ये जो है जैन संस्थानों को दान में दी गई भूमि को जो है क्या कहते थे? पल्ली चंदम। और चोल साम्राज्य जो है कितने प्रांतों में बटा हुआ था? छह प्रांतों में। अच्छा, चोल काल में प्रांतों को क्या बोला जाता है? मंडलम। और मंडल जो थे वो कोट्टम में विभाजित थे, यानी कि जिले, और कोट्टम जो थे वो नाडु में विभाजित थे, और नाडु जो थे वो कुर्रम में विभाजित थे। ये चोल साम्राज्य का जो है प्रशासनिक विभाजन था। चोल काल में आपके प्रश्न यहाँ ये बन सकता है कि चोल काल में प्रांत को जो है क्या बोला जाता था, तो उसका आंसर होगा मंडलम, मंडलम बोला जाता था। अच्छा, ये जो नाडु है उसकी स्थानीय सभा को क्या बोला जाता है? नाटूर। और जो नगर की स्थानीय सभा होती थी उसको नगर तार बोला जाता था, ठीक है। अच्छा, चोलकालीन जो प्रशासनिक व्यवस्था से जो प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है और कई परीक्षाओं में ये पूछा भी गया है कि चोल प्रशासन की जो मुख्य विशेषता थी वो क्या थी? स्थानीय स्वशासन। स्थानीय स्थानीय स्वशासन से यह है कि वहाँ की ग्राम पंचायत या ग्राम सब ग्राम सभा या ग्राम पंचायत यानी लोकल लेवल पे जो उनका प्रशासन था, ये चोल काल की जो है एक महत्वपूर्ण विशेषता थी कि ग्राम सभा और ग्राम पंचायत ये सब चोल काल में होता था। तो स्थानीय स्वशासन जो है वो चोल प्रशासन की मुख्य व्यवस्था थी, तो विशेषता थी। तो ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है पूछा गया है कि आपको प्रश्न इस तरह से पूछा जाएगा कि स्थानीय स्वशासन किस किस प्रशासन की जो है मुख्य विशेषता थी, तो वहाँ पे चार ऑप्शन दे देंगे, पहला चोल, पल्लव, राष्ट्रकूट, इस तरह से। तो आपका आंसर होगा चोल प्रशासन की जो है स्थानीय स्वशासन मुख्य विशेषता थी। अच्छा, उर जो होता है वो क्या होती थी? सर्वसाधारण लोगों की जो समिति होती थी उसे चोल काल में उर बोला जाता था। और पेरुंदरम और शेरुंदरन यानी चोल प्रशासन में जो उच्च पदाधिकारी होते थे उनको क्या बोला जाता था? पेरुंद्रम। और जो निम्न पदाधिकारी होते थे चोल प्रशासन में, उनको जो है शेरुंद्रन बोला जाता था। ये शब्दावली है चोल प्रशासन में। तो जैसे कि पेरुंद्रम जो है, जो बड़े अधिकारी होते थे चोल प्रशासन में, उनको पेरुंद्रम, और जो छोटे अधिकारी होते थे उनको शेरुंदन बोला जाता था। भूमिकर जो था चोल काल में, वो उपज का कितना था? उपज का एक बटा तीन जो है वो भूमिकर था चोल काल में। चतुर्वेदी मंगलम, ये भी एक भूमि का प्रकार था। चतुर्वेदी मंगलम यानी कि ये भूमि जो है ब्राह्मणों को जो भूमि दी जाती थी वो करमुक्त होती थी, तो उसे क्या बोला जाता था? चतुर्वेदी मंगलम, यानी ब्राह्मणों को दी गई करमुक्त भूमि। उसके बाद में है ब्रह्मदेय। ब्रह्मदेय मतलब जो भूमि ब्राह्मणों को दान में दे दी जाती थी वो थी ब्रह्मदेय, वो हमने पहले ही पढ़ चुके हैं इसके बारे में। और कलंजू यानी चोल काल में सोने के सिक्कों को क्या बोला जाता था? कलंजू। तनियर जो होता था वो क्या होता था? ये एक बहुत बड़ा गाँव होता था, जो प्रशासनिक दृष्टि से उसको जो है क्या बोला जाता था? तनियर। और सड़कों की देखभाल के लिए चोल काल में एक बागान समिति होती थी। तो प्रश्न ये बनता है कि चोल प्रशासन में सड़कों की देखभाल के लिए कौन सी समिति थी? तो आपका आंसर होगा बागान समिति। और इसके बाद में चोल कांस्य प्रतिमाएँ जो है वो क्या थी? संसार की सबसे उत्कृष्ट प्रतिमाएँ थी चोल काल में। और चोल काल का जो महत्वपूर्ण बंदरगाह था वो कौन सा था? वो था कावेरी पट्टनम। ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा गया है कि चोल काल का जो सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह था वो कौन सा था? वो था कावेरी पट्टनम। और चोलों की जो राजधानी का क्रम था वो इस, इस तरह से था, पहले थी उरेयूर, फिर तंजोर, गंगेकोंड, चोलपुरम और कांची। गंगेकोंड की उपाधि किस शासक के द्वारा उपाधि धारण की गई थी? राजेंद्र प्रथम के द्वारा। और वैसे प्रश्न ज़्यादातर यही पूछा जाता है कि चोलों की राजधानी कौन सी थी, तो आपका आंसर होगा तंजोर। और ये सबको भी आपको जो है ध्यान में रखना है। अच्छा, चोल काल में जो व्यापारिक समूह होते थे उन्हें किस नाम से जाना जाता था? वलियंजियार, नाना देसी और मणिग्रामम, ये सब जो है चोल काल के व्यापारिक समूह थे। तो आपको जो है चोल काल के व्यापारिक समूह के नाम इस तरह से पूछे जा सकते हैं, तो आपको ये तीनों ध्यान में रखने हैं कि वलंजियार, नाना देसी और मणिग्राम, ये जो है चोल काल के क्या थे? ये चोल काल के जो थे वो व्यापारिक समूह थे। अच्छा, जो विष्णु के उपासक होते हैं उन्हें अलवार संत कहा जाता है, और जो शिव के उपासक होते हैं उन्हें नयनार संत कहा जाता है। अच्छा दोस्तों, एक उत्तर मेरूर अभिलेख के बारे में भी जो है, उत्तर मेरूर अभिलेख के अनुसार सभा की सदस्य का सदस्यता के लिए कुछ अर्हताएं होती। अर्हताएं मतलब कि कुछ उसको क्या बोलेंगे, एलिजिबिलिटीज़, मतलब कि कोई सभा या समिति का कोई सदस्य बनता है तो उसके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, उसे उत्तर मेरूर अभिलेख। ये उत्तर मेरूर अभिलेख किससे संबंधित था? ये चोल शासक प्रांतक प्रथम से संबंधित था। अच्छा, प्रांतक प्रथम का हमने जो है पीछे भी तक्कोलम के युद्ध में उसका है कि तक्कोलम के युद्ध में जो राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण तृतीय था उसने चोल शासक प्रांतक प्रांतक जो प्रथम था उसको पराजित किया था। और ये जो उत्तर मेरूर अभिलेख है वो प्रांतक जो प्रथम था चोल शासक उसके काल से ही संबंधित है। और उत्तर मेरूर अभिलेख में क्या था कि जो सभा की सदस्यता ग्रहण करेगा उसके लिए जो है कौन-कौन सी अर्हताएं होनी चाहिए। तो दोस्तों उसमें यह था कि उसके पास कम से कम अपना घर होना चाहिए, ऐसी भूमि का वो स्वामी होना चाहिए जहाँ से वो भू राजस्व यानी कि कर देता हो, और उसकी उम्र 35 से 70 के बीच होनी चाहिए, उसे वेदों का ज्ञान होना चाहिए, उसे प्रशासनिक मामलों की जो अच्छी जानकारी होनी चाहिए, और पिछले 3 सालों में वो कोई भी समिति का जो है सदस्य होना चाहिए। और अगर किसी भी ने किसी भी इस तरह किसी भी सदस्य ने अगर अपने या अपने संबंधियों के खाते मतलब कर जमा नहीं कराया है तो वो भी जो है चुनाव नहीं लड़ सकता। ये सब जो है उत्तर मेरूर अभिलेख में जो है सभा के कोई सदस्य कोई सदस्य बनना चाहता है तो उसके लिए ये एलिजिबिलिटीज़ थी। तो आपके लिए प्रश्न ये बनता है कि उत्तर मेरूर अभिलेख किससे संबंधित है? तो प्रांतक प्रथम के काल से संबंधित है। दूसरा, उसमें किस चीज़ का वर्णन है? तो सभा की सदस्य के सदस्यता के लिए क्या-क्या अर्हताएं होनी चाहिए वो सब जो है उसमें लिखा हुआ है। चोल काल से ज़्यादा प्रश्न यही पूछा जाता है कि स्थानीय स्वशासन की मुख्य विशेषता थी। गंगे कौन चोल की उपाधि जो है राजेंद्र प्रथम के द्वारा धारण की गई थी। और नटराज की प्रतिमा के बारे में जो नटराज की कांस्य प्रतिमा है जो शायद हमारे इसमें नटराज की प्रतिमा जो थंबनेल है वीडियो का उसमें भी लगा रखी है, देख लीजिएगा। और वरदेश्वर मंदिर और राजराजेश्वर मंदिर जो है उसको क्या माना जाता है? भारतीय वास्तुकला का जो निकष माना जाता है। और ये राजराज प्रथम के द्वारा बनाए गए थे। तो आज हमारा जो है चोल काल जो है ख़त्म हो गया और नेक्स्ट हमारा जो वीडियो होगा वो राष्ट्रकूट वंश के बारे में होगा। धन्यवाद, जय हिंद।